नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खेती बागवानी के इस नए vedio में। आज हम बात करने वाले हैं लहसुन की उन्नत खेती और इससे होने वाली कमाई और पैदावार के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लहसुन की खेती के लिए भूमि तथा जलवायु की। लहसुन की खेती लगभग सभी प्रकार की भूमि में की जा सकती है, लेकिन इसके लिए प्रचुर जीवांश और अच्छे जल निकास वाली दोमट मिट्टी सर्वोत्तम है। लहसुन की वृद्धि के लिए तुलनात्मक दृष्टि से ठंडा व नम जलवायु उपयुक्त रहता है। गर्म व बड़े दिन पौधे की वृद्धि पर विपरीत प्रभाव डालते हैं, परंतु कंद बनने के लिए लंबे व शुष्क दिन फायदेमंद हैं। परंतु कंदों के बनने के बाद यदि तापमान कम हो जाए तो कंदों का विकास और अधिक अच्छा होगा एवं कंदों के विकास के लिए अधिक समय उपलब्ध होगा, अतः उनका विकास अच्छा होगा तथा उपज बढ़ेगी। लहसुन की जड़ें भूमि की ऊपरी सतह से करीब 15 सेमी गहराई तक ही सीमित रहती है, अतः भूमि की अधिक गहरी जुताई की आवश्यकता नहीं है, इसलिए दो जुताई करके हैरो चलाकर भूमि को भुरभुरा करके खरपतवार निकालकर समतल कर देना चाहिए। जुताई के समय भूमि में उपयुक्त मात्रा में नमी आवश्यक है, अन्यथा पलेवा देकर जुताई करें। अब बात करते हैं सबसे जरूरी उन्नत किस्में क्या क्या है। इस पर लहसुन की लाडवा, मिलेवा, एक ग्रीफानुड वाइट आर जी एल एक, यमुना सफेद ऋण तीन एवं गार्लिक छप्पन ऋण चार नामक किस्में अच्छी पैदावार देती है। लहसुन का चूर्ण बनाने के लिए बड़े आकार की लौंग वाली गुजरात की जामनगर व राजकोट किस्मों को उपयुक्त माना गया है। लहसुन की खेती में खाद एवं उर्वरक की बात करें तो खेत की तैयारी के समय बीस ऋण पच्चीस टन प्रति हेक्टेयर गोबर खाद खेत में मिला देनी चाहिए, क्योंकि जैविक खाद का लहसुन की उपज पर बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा 50 किलो नाइट्रोजन, 60 किलो फास्फोरस व 100 किलो पोटाश प्रति हेक्टेयर बुआई के समय दें व 50 किलो नाइट्रोजन बुआई के 30 दिन बाद दें। बीज व बुआई। लहसुन की बुवाई के लिए अच्छी किस्म के स्वस्थ बड़े आकार के आकर्षक कंदों की कलियों को अलग अलग करके बुवाई के काम में लें। बुवाई हेतु प्रति हेक्टेयर 500 किलो कलियों की आवश्यकता होती है। इसकी बुआई रोपाई कतारों में 15 सेकंड मी की दूरी पर करें व पौधे से पौधे की दूरी सात ऋण आठ सेकंड मी एवं गहराई 5 सेकंड मी ही रखें। इसकी बुआई का उपयुक्त समय 15 अक्टूबर से 15 नवंबर तक का है। भूमि का तापमान 300 सेकंड ज्यादा होने पर कलियों में सड़न उत्पन्न हो सकती है। सिंचाई एवं निराई गुड़ाई। लहसुन की कलियों की बुवाई के बाद एक हल्की सिंचाई करनी चाहिए। इसके पश्चात वानस्पतिक वृद्धि व कंद बनते समय सात ऋण आठ दिन के अंतराल से व फसल के पकने की अवस्था में करीब 12 दिन के अंतराल पर सिंचाई करें। लहसुन के पिकाव की पहचान पत्तियां पीली पड़ने लगे। फसल बुआई के चार ऋण पाँच माह बाद कंद दबाने से नहीं दबे एवं कंद में 80 प्रतिशत कलियां बनी हुई दिखाई पड़े तब समझे लहसुन पक गया है। कुछ कंद जमीन से निकालकर दो ऋण तीन दिन छाया में रखें। अगर वह नीला पड़ जाए तो समझे अभी वह नहीं पका है। दो चार दिन खेत में लहसुन खड़ा रहने दें। खुदाई एवं उपज। लहसुन खुदाई के वक्त भूमि में थोड़ी नमी रहनी चाहिए जिससे कंद आसानी से बिना क्षति पहुंचाए निकाले जा सके। कंदों को पत्तियों सहित निकालने के तुरंत बाद कंद पर लगी मिट्टी उतार दें तथा छोटे छोटे बंडल बनावें एवं छाया में सुखा देना चाहिए तथा सूखी पत्तियां अलग कर देनी चाहिए। यदि फर्श पर सुखाना पड़े तो कंदों को समय समय पर पलटना चाहिए। यदि कंदों को उनकी पत्तियों द्वारा गुच्छों में बांध कर के नहीं अवलंबों पर लटका कर सुखाया जाए तो उत्तम रहेगा। इससे लगभग सौ ऋण एक सौ पच्चीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज प्राप्त की जा सकती है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा होगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया आपका और अधिक जानकारी के लिए पढ़ते रहिए Khetibagwani डॉट कॉम।